Hello everyone and welcome to Physical Education India. आज का ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जो लोग C U E T P G के थ्रू M P Ed के फॉर्म भर रहे हैं साल दो हज़ार चौबीस में। बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन चल रही है कुछ यूनिवर्सिटीज़ को लेके कि वो अभी तक ऐड नहीं हुई हैं, वो कब ऐड होंगी। ऐसा ना हो कि हम फॉर्म फिल कर दें और वो यूनिवर्सिटीज़ बाद में आ जाएँ, वो सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो छूट जाएँ। तो इस वीडियो में सारी जितनी भी डाउट्स हैं मैं उसको यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। कुछ सोर्सेज से हमने इन्फॉर्मेशन अपनी निकलवाई है कि क्या चांसेस हैं कि यूनिवर्सिटीज़ ऐड हो रही हैं कि नहीं। तो मेजरली जो दो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनका वेट बहुत बच्चे कर रहे हैं उनके बारे में बात करने वाला हूं, और भी जिन टॉपिक में बात करने वाला हूं कि अगर ये यूनिवर्सिटीज़ ऐड नहीं होती हैं तो फिर क्या होगा और क्या आपको सी यू ई टी का एग्जाम फिर देना चाहिए कि नहीं अगर ये नहीं ऐड हो रही हैं, फॉर्म फिल अभी कर दें कि नहीं करें उसकी बात करूंगा, और फॉर्म कैसे फिल करना है पूरा फॉर्म मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से फिल करना है। कुछ बी एच यू की कंफ्यूजन चल रही है कोर्ट को लेके, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। ठीक है, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं आपका L N I P and H N B G U missing. अब देखो L N I P की अगर मैं बात करूं तो वहां के सोर्सेज से पता चला है कि चांसेस है कि सोलह तारीख यानी कि सोलह से सत्रह जनवरी तक आपका जो L N I P है वो पी जी कोर्स के लिए आपकी सी यू ई टी में ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो आप सोलह से सत्रह तारीख तक का वेट कर सकते हो। फॉर्म की डेट जो है वो चौबीस तारीख तक है, वो भी एक्सटेंड होती है, हर साल होती है, लेकिन इतना इन्फॉर्मेशन है कि सोलह या सत्रह तक आपका जो L N I P है वो सी यू ई टी में ऐड हो सकता है। ठीक है, H N B G U की अगर मैं बात करूं तो देखो H N B G U का बी पी एड और एम पी एड दोनों ही जो पी जी में आता है सी यू ई टी के, जिसमें आपका जो एम पी एड है उसका कोड आपके सामने लिखा हुआ है C O Q P eighteen, और यही जब C O Q P eleven हो जाता है तो ये आपका बी पी एड का कोड है। ठीक है, तो इन दोनों कोर्सेज की अगर मैं बात करूं H N B G U के अंदर तो फिर निन्यानवे परसेंट चांसेस हैं कि H N B G U इस बार सी यू ई टी में इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। इसका रीज़न ये है कि लास्ट ईयर कुछ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई थी यूनिवर्सिटी में सी यू ई टी को लेते हुए कि वो बहुत लेट एग्जाम्स कराते हैं, आ, जो रिजर्वेशन बच्चों को मिलना चाहिए, बहुत सारे इश्यूज थे, वो यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा। लेकिन चांसेस ये हैं, वहाँ के सोर्सेज से पता चला है कि सी यू ई टी में H N B G U इस बार इन्वॉल्व नहीं हो रही है। अब अगर मैं नेक्स्ट टॉपिक पे अपने आ जाऊँ कि if not added then what, तो देखो बिल्कुल भी टेंशन मत लो। L N I P अगर ऐड नहीं होती है तो वो अपना एग्जाम कराएगी जैसे कि दो हज़ार उन्नीस और उसके पहले कराया करती थी, और H N B G U भी अपना एग्जाम जो खुद कराती थी वो खुद एंट्रेंस का कराएगी। अब इनका सिलेबस क्या होगा ये अपने प्रोस्पेक्टस में आउट करेंगे। H N B G U ने तो ये भी बोला है कि बहुत जल्दी वो अपनी इन्फॉर्मेशन दे देंगे जो भी वो फाइनल करेंगे। L N I P का भी हम वेट कर रहे हैं। तो ये दोनों ही अपने सिलेबस भी आउट कर देंगे कि अगर बच्चों को एंट्रेंस देना है तो उनका क्या सिलेबस होने वाला है, पार्ट ए यानी कि जो रीजनिंग वगैरह होती है वो है कि नहीं, physical education के क्या क्या टॉपिक्स हैं। तो इन सारी चीज़ों का जो डिस्कशन है ये हम लोग अपनी classes में करेंगे। जैसे कि मैंने पहले भी लाइव सेशंस में बोला था और अपने स्टूडेंट्स को भी बोला है कि अगर ये दोनों कॉलेजेस ऐड नहीं होते हैं तो सी यू ई टी में जितने कॉलेज अभी ऐड हो चुके हैं यानी कि बी एच यू हो गया, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हो गया, गुरु घासीदास हो गया, और जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी तैयारी तो classes में चली रही है।
और अगर lnipe और H N B G U अलग सिलेबस के साथ भी ऐड होती है तो हम लोग classes में अलग से उनका एक प्रॉपर सेक्शन शुरू करेंगे और उन सिलेबस को भी आपको कवर कराएंगे। फीस वीस कुछ एक्स्ट्रा नहीं देनी है। अगर आपने एनरोल कर लिया तो सेवन फिफ्टी रुपीज़ सिर्फ फीस है, वन टाइम, कोई ये एडमिशन फीस है, मंथली फीस नहीं है, एक ही बार की फीस है। और इसी के अंदर lnipe का अलग सिलेबस अगर होगा तो वो भी कवर करेंगे, H N B G U का अलग होगा तो वो भी कवर करेंगे, कुछ उसमें आपको एडिशनल नहीं देना है। और एक अच्छी चीज़ आपके लिए ये है कि मैं lnipe से पास आउट हूँ, तो मैंने वहाँ के पेपर देखे हैं, वहाँ के सोर्सेज और टीचर से मैं कांटेक्ट में हूँ, तो एक आइडिया मिल सकता है कि कैसे आपको तैयारी करनी है, क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं। और करंटली मैं अब इस समय H N B G U में तो हूँ ही, तो यहाँ के टीचर से भी मैं इन्वॉल्व हूँ कि आपका जो सिलेबस होगा वो किस तरीके का होगा। तो एक ही आप इसको आप अलग समझ सकते हो कि दोनों ही कॉलेजेस के मैं कॉन्टैक्ट में हूँ डायरेक्टली, तो ये तैयारी का आपका एक अच्छा मौका हो सकता है। Should I give C U E T or not? तो बिल्कुल आपको CUET का एग्जाम तो देना ही देना है। ये बिल्कुल मत सोचना कि lnipe का एग्जाम जैसे ही होगा, मैं अगर दो सौ परसेंट श्योर हो कि हाँ भैया मैं तो क्रैक कर ही लूंगा तो फिर ऐसा करो, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूंगा। CUET का फॉर्म भरना, वहाँ पे भी बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ का एंट्रेंस आपको देना है, ठीक है। तो बिल्कुल CUET का फॉर्म आपको भरना है, कैसे भरना है वो अभी मैं आपको बताऊंगा। Should I fill form now? बिल्कुल फॉर्म आप फिल कर दीजिए। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर यूनिवर्सिटीज़ ऐड नहीं हो रही हैं, आप अभी पेमेंट मत करना, ठीक है। आपका जो पेमेंट है, लास्ट पेमेंट जो होता है, जिसकी वजह से आपका जो फॉर्म है वो लॉक हो जाता है और फिर सीधे करेक्शन विंडो जब खुलेगी तभी आप एडिट कर सकते हो, तो वो चीज़ नहीं करना, पेमेंट अभी नहीं करना है। यूनिवर्सिटीज़ फिल कर लो, फोटो सिग्नेचर सब अपलोड कर लो, डॉक्यूमेंट्स जो भी अपलोड करने हैं सब कुछ अपलोड कर दो और वेट करो बीस इक्कीस तारीख का, बाईस तारीख का, कि अगर यूनिवर्सिटीज़ ऐड हो जाती हैं तो फटाफट आप इनको ऐड कर लो। और अगर कोई दिक्कत नहीं है, जिन लोगों ने अगर पेमेंट कर भी दिया है तो करेक्शन विंडो आपकी खुलेगी, वहां पे भी आप यूनिवर्सिटीज़ को ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये बिल्कुल मत सोचना कि हमने तो फॉर्म फिल कर दिया है, lnipe छूट गया, H N B G U छूट गया, या किसी और कॉलेज में करना था तो वो छूट गया, तो करेक्शन विंडो आपकी खुलेगी, डेट भी एक्सटेंड होगी, तो आप वहाँ पर करेक्शन अपना कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, मैंने यहाँ पे कुछ लिस्ट बना के रखी है कुछ कॉलेजेस की। Lakshmibai National Institute of Physical Education, Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal University को भी मैंने इस लिस्ट में रखा है, क्योंकि अभी तक ये ऐड नहीं हुई, यानी कि ग्यारह जनवरी को जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए CUET PG के लिए, mped के लिए, तो ये अभी तक ऐड नहीं हुई है, लेकिन ये ऐड हो सकती हैं आप जिस भी टाइम ये वीडियो देख रहे हो, लेकिन अभी नहीं है, इसलिए मैंने रेड में किया है। बाकी ये यूनिवर्सिटीज यूनिवर्सिटीज़ आप देख सकते हो जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं और जिनको आप CUET PG में mped के फॉर्म में अभी फिल कर सकते हो, ठीक है। ये सारे आपकी विजिबल हैं, बी एच यू हो गई, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हो गई, जी जी यू हो गई, central university Haryana, Kashmir, Punjab, south Bihar, Jammu, Pondicherry university, Gurukula Kangri university, ये सब आपके ऐड हो चुके हैं, तो इसमें आप अपना एडमिशन के लिए दे सकते हो। अच्छा, इसके अलावा एक यूनिवर्सिटी और है, आ, काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी बनारस की है, वो CUET में नहीं आती, लेकिन वो भी एक अच्छी यूनिवर्सिटी है, वहाँ के लिए भी आप फॉर्म्स का वेट करो, बाकी वो आपको यूट्यूब पे हम अपडेट कर देंगे, ठीक है। बाकी इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ का जैसे भी होगा वो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। अब बढ़ते हैं हम लोग फॉर्म कैसे फिल करना है उसके बारे में सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। अब क्योंकि जो एन टी ए है वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं करता है, इसलिए जो फॉर्म वाला पार्ट है वो मैं अपने फ़ोन से रिकॉर्ड करूँगा ताकि सारे ऑप्शन आपको अच्छे से विजिबल उसमें हो जाए। तो चलो हम लोग बढ़ते हैं अपने फॉर्म की तरफ।
और इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ का अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो ना तो आपको आई बटन में एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे हर यूनिवर्सिटी की फ़ीस कितनी है, वहाँ की सीट कितनी है, उनका जो सी यू ई टी के बाद का जो प्रोसीजर है कि वो स्किल लेते हैं कि फिजिकल टेस्ट लेते हैं, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन उस वीडियो में वो आपको आई बटन में ऊपर मिल जाएगी। चलो अब फॉर्म की तरफ बढ़ते हैं।
तो चलो अब हम आ गए हैं मेरी मोबाइल की स्क्रीन पे, जहाँ पे आपकी जो एन टी ए की वेबसाइट है वो अच्छे से विजिबल होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि lnipe अभी तक ऐड नहीं हुई है ग्यारह जनवरी तक, और H N B U के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गए हैं, ना के बराबर हो गए हैं। तो उनके अलावा जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उन पर हम फोकस करेंगे। अगर आप यूनिवर्सिटीज़ चेक करना चाहते हो तो यहाँ से आपको यूनिवर्सिटीज़ मिल जाएंगी, ठीक है, सारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। lnipe आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटी के अंदर आ जाएगी और H N B U वैसे तो नहीं आने वाली है, लेकिन फिर भी अगर आप चेक करना चाहते हो तो आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी में मिल जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करना है। तो देखो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपना रजिस्ट्रेशन करने का। मैं अपना लॉग आउट कर देता हूँ जो डमी फॉर्म मैंने भरा था। आपको सबसे पहले जाना है यहाँ पे रजिस्टर में। वेबसाइट आपकी है P G C U E T dot Samarth dot A C dot in, ये मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और एक चीज़ और कि आप हमारा WhatsApp जो चैनल है उसका भी लिंक नीचे, उसको ज्वाइन कर लेना, ताकि जो भी यूनिवर्सिटीज़ हम नई ऐड होंगी वो आपको वहाँ पर पता चलती रहेंगी। यहाँ पे इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। आ, सारा यहाँ पे फोटोग्राफ और स्कैन सिग्नेचर का साइज़ वगैरह है वो आप देख सकते हो। फीस यहाँ पे है, देखो फीस का मैं आपको समझा देता हूँ। जो जनरल के कैंडिडेट्स हैं उनको एक सब्जेक्ट के लिए या फिर दो सब्जेक्ट्स के लिए यानी कि टेस्ट पेपर्स के लिए बारह सौ रुपये देने हैं। ओ बी सी थाउजेंड या O B C E W S को थाउजेंड देने हैं, एस सी एस टी को नाइन हंड्रेड और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को एट हंड्रेड रुपीज़ देने हैं। अब देखो यहाँ पर जो एडिशनल फीस वाला है वो मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप मानो कि आप mped का फॉर्म यहाँ पे भर रहे हो तो आपने ऑब्वियसली आप उसमें physical education यानी कि C O Q P eighteen जो सब्जेक्ट है उसको फिल करोगे, ठीक है। तो वो आपका हो गया वन टेस्ट पेपर, यानी कि एक टेस्ट आप दे रहे हो। अगर आप कोई दूसरी यूनिवर्सिटी में या फिर उसी यूनिवर्सिटी में कोई दूसरे एग्जाम के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि आपने बी पी एड करके रखी है, आप mped करने के लिए यहाँ पे चाहते हो तो आपने physical education तो सेलेक्ट कर लिया। अब आप चाहते हो कि आप बी पी एड के बाद अगर mped में ना हो पाए मेरा तो मैं बी कॉम कर लूँ, तो आपको उसके लिए जो भी टेस्ट पेपर्स हैं वो भी इसमें एग्जाम में यहाँ पे फॉर्म में ऐड करने होंगे। मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कैसे ऐड करने हैं। तो उसमें अगर दो पेपर आपके रहते हैं तब तो आपको बारह सौ ही देना है अगर आप जनरल के हो। लेकिन अगर आपने एक पेपर और ऐड कर दिया, यानी कि बी कॉम की अगर डिमांड है कि आप कॉमर्स का एग्जाम दो और साथ में आप पेपर वन भी दो, यानी कि जो पेपर वन अपना पार्ट ए वाला आता है वो भी दो, तो आपके यहाँ पे तीन सब्जेक्ट्स हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपको एक सब्जेक्ट का सिक्स हंड्रेड रुपीज़ और देना होगा। ऐसे ही आप चार और चार सब्जेक्ट कर दोगे तो दो सब्जेक्ट के हिसाब से आपको बारह सौ देना होगा। तो इस तरीके से आपकी फीस बढ़ेगी। एक कंफ्यूजन दूर कर लो कि ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ऐड करने से आपकी फ़ीस नहीं भरेगी बढ़ेगी, सिर्फ आपके टेस्ट पेपर की वजह से ही बढ़ेगी। यानी कि अगर आपने दस बारह यूनिवर्सिटीज़ में mped के लिए अप्लाई किया तो आपको फीस बारह सौ रुपये ही देनी है, क्योंकि आप सब्जेक्ट तो एक ही सेलेक्ट कर रहे हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन है, आप इसको पढ़ सकते हो। क्लिक here to proceed करने के बाद एक सिंपल सा फॉर्म आता है, आपका नाम, father's name, mother's name, guardian's name, date of birth, gender, nationality, identity type में आप यहाँ पे आधार कार्ड कर लो, आधार कार्ड नहीं है तो other valid government I D कर लो, यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल देना, ठीक है।
इसके बाद अपना जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है जहाँ पर रह रहे हो वो डालो, और फिर परमानेंट एड्रेस भी आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। पासवर्ड वगैरह बना के आप अपना यहाँ पे कैप्चा डाल के आपकी जो प्रोफाइल होगी वो सी यू ई टी दो हज़ार चौबीस के लिए यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपल सा एक ओ टी पी आएगा जिसके थ्रू आप अपना लॉगिन ईजिली कर पाओगे। अब यहाँ पे मेरा जो है ये मेरा फॉर्म एक खुला हुआ है, ठीक है। लॉगिन करना बहुत ईजी सा है, आ, बिल्कुल भी टफ आपको नहीं पड़ेगा। जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो आपको यहाँ पे आ, जो सबसे पहला पार्ट आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। आ, मैं फटाफट लॉगिन कर लेता हूँ। तो आपका लॉगिन जो है वो कुछ इस तरीके से होगा। अब सिंपल सा यहाँ पे मैंने अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल दिया है। कैप्चा कोड डाल के आपको यहाँ पे अपना जो आईडी है उसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसे इंटरफेस खुलेगा। मैंने क्योंकि थोड़ा सा फॉर्म फिल कर दिया था एक बार चेक करने के लिए, तो कुछ मेरे में ऐसा आ रहा है, आपके में सब कुछ ब्लैंक आएगा, यहाँ पे टिक वगैरह नहीं होगा। कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे पर्सनल डिटेल्स में जाता हूँ। सबसे पहले आपको ये देखने को मिलेगा और यहाँ पे मैं आपके लिए अपडेट कर देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, नाम, date of birth, gender, nationality, ये बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। कैटेगरी वगैरह ये आप फिल कर लोगे, ठीक है, इसमें कुछ भी कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। डोमिसाइल स्टेट आप जहाँ के हो वो डाल देना। प्लेस ऑफ रेजिडेंस अर्बन उन लोग के लिए हो जाएगा जो सिटी रीजन के हैं, और रूरल का ऑप्शन आपका इसमें हो जाएगा जो लोग थोड़ा सा विलेज वाले एरिया से फॉर्म को फिल कर रहे हैं, ठीक है। मोड ऑफ प्रिपरेशन आप कुछ भी यहाँ डाल दो, सेल्फ डाल दो, ऑनलाइन कोचिंग डाल दो। अगर आप हमसे तैयारी कर रहे हो तो ऑनलाइन कोचिंग डाल सकते हो। मीडियम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना कि आप जो आपने क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है वो किस मीडियम से है, तो आप इंग्लिश कर लेना यहाँ पे, ठीक है, तो ठीक रहेगा आपके लिए। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस अपना डालना है, परमानेंट एड्रेस, ये सारी चीज़ें हो सकता है ये पहले से फिल है क्योंकि आप डाल चुके हो। यहाँ पे आपको claim for sports quota, N C C quota ऊपर से देख लो, बिलो पॉवर्टी लाइन हो तो नो, कश्मीरी माइग्रेंट हो तो नो, पर्सनल या एक्स सर्विसमैन के वार्ड हो तो नो हो जाएगा। एन सी सी कोटा के लिए क्लेम कर रहे हो, अगर आपके पास एन सी सी सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ येस कर सकते हो। क्लेम फॉर स्पोर्ट्स कोटा अगर कर रहे हो तो यहाँ पे आप इसको येस कर सकते हो। मैं येस करके आगे बढ़ जाता हूँ। यहाँ पे आपका लेवल ऑफ पार्टिसिपेशन पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आपके पार्टिसिपेशन के लेवल दिए हुए हैं तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे पार्टिसिपेटेड इन नेशनल गेम्स कर देता हूँ, या चलो आप बहुत लोग ऑल इंडिया खेले होते हैं या इंटरजोनल खेले होते हैं, तो उसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। Are you ward of university employee, तो अगर आप क्या किसी यूनिवर्सिटी एम्प्लॉय के आप बेटे या बेटी हो तो आपको यहाँ पे येस करना, नहीं तो आप नो करके इसको सेव कर दोगे। नेक्स्ट जो आपका आ जाएगा, आपको यहाँ पे इसको नेक्स्ट पार्ट के लिए प्रोसीड कर देना है। फिर आपका आएगा आपकी एजुकेशन डिटेल्स, ठीक है। यहाँ पे इसके लिए बहुत लोग कंफ्यूज है, मैं इसको भी अपडेट करके दिखा देता हूँ। क्योंकि आप पीजी का फॉर्म भर रहे हो तो आपका टेंथ और ट्वेल्थ क्वालिफाइंग होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको अपीयरिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा, सिर्फ पास का मिलेगा। जैसे मेरी टेंथ दो हज़ार सत्रह में हुई थी तो मैंने सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अपनी डाल दी है, ठीक है। इसके बाद ट्वेल्थ की इन्फॉर्मेशन मैं पास कर चुका हूँ दो हज़ार उन्नीस में, तो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे डाल दी है। इसके बाद आपका है अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब यहाँ पे आपको डालनी है, आपने जो भी यूजी कोर्स आपने अपना किया है वो आपको यहाँ पे डालना होगा। अब जैसे कि जो लोग बी पी एड करके एम पी एड करने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पे बी पी एड नहीं दिखेगा, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अदर इसको कर देना है, ठीक है।
अगर आपका एग्जाम या फिर अभी आपका जैसे बहुत लोगों का मेरे पास मैसेज आया कि अभी हमारा थर्ड सेमेस्टर चल रहा है, यानी कि फाइनल ईयर का थर्ड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर चल रहा है, या फिर अभी हमारा आ, कोई दूसरा सेमेस्टर चल रहा है, यानी कि अभी एग्जाम होने वाला है, तो आप यहाँ पे अपीयरिंग करके इसको भर सकते हो। अगर आप पास करके भरोगे तो आपसे यहाँ पे आपका नंबर मांगने लगेंगे कि आपको नंबर कितने मिले हैं। अपीयरिंग करोगे तो आपका जो रिजल्ट मोड वाला था, परसेंटेज कितना है, ये सब चला जाएगा। पासिंग ईयर आप किस ईयर में पास करने वाले हो, मोस्ट प्रोबेबली आप इसी साल कर रहे होगे तो दो हज़ार चौबीस आप डाल दोगे। यूनिवर्सिटी की जो भी इन्फॉर्मेशन है आप वो सारी यहाँ पे इसको डाल दोगे, ठीक है। मैं अभी इसको चलो अपीयरिंग करके छोड़ देता हूँ, ठीक है। ये आपका फॉर्म हो गया, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो अपीयरिंग में इस समय हैं, ठीक है। इसको मैंने सेव कर दिया। यहाँ पर भी आप इसको फाइनल सेव करके आगे बढ़ जाओगे। इसके बाद आपकी आएंगी एग्जामिनेशन डिटेल्स। अब ये जो एग्जामिनेशन डिटेल्स हैं, जो सिटी ऑफ प्रेफरेंसेस हैं, ये आपको कुछ सिलेक्टेड मिलेंगे, क्योंकि आपने जो डोमिसाइल डाला होगा या फिर जो एड्रेस डाला होगा उसी से रिलेट करते हुए आपको यहाँ पे सिटी प्रेफरेंसेस दे देता है। तो जैसे कि मैंने वहाँ पे अपना डोमिसाइल उत्तर प्रदेश डाला था, तो यूपी के नियर जो भी स्टेट्स थे वो यहाँ पे ऑप्शन आ गए। जैसे अगर आप यूपी में हो तो आप यहाँ से अपना कोई भी सिटी सेलेक्ट कर सकते हो। मैं लखनऊ कर देता हूँ और दूसरा भी मैं यूपी करके अगर अपना शहर करना चाहूँ तो मैं इलाहाबाद यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है। वैसे आपका जो अपना शहर है वो ऊपर करना। जस्ट अ मिनट, ओ सीरियस हो गया फॉर्म थोड़ा सा, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे यूपी में मैं जो भी नियरेस्ट सिटी है, लखनऊ है तो मैं लखनऊ कर देता हूँ, ठीक है। मैं इसको कर देता हूँ सी। इसके बाद सिंपल से आपको प्रोसीजर नेक्स्ट सेक्शन करना है। अब ये है आपका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जहाँ पे आपको अपनी यूनिवर्सिटीज़ को ऐड करना है। तो एक बार मैं आपको यूनिवर्सिटीज़ ऐड करके बता देता हूँ, मैं सारी यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ जितनी मैंने करी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना सिलेक्शन खोलना है कि यूनिवर्सिटी आप कौन सी ऐड करना चाहते हो। जैसे अगर मैं स्टार्ट करना चाहूँ यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से, तो आपको सबसे नीचे दिखेगी यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। आप इसको देखो, कोर्सेज में आप अपना एम पी एड ढूंढ लो कहाँ पे है, मास्टर्स ऑफ physical education या एम पी एड करके आपका कोर्स होगा, ये है। इसको करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कर देना है ऐड। आपका जो सब्जेक्ट डिमांड हुआ है इसमें वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, यानी कि C O Q P eighteen है, ये ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पे आ जाएगा कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली एमपीएड के लिए आपसे इस सब्जेक्ट का एग्जाम डिमांड करती है। ऐसी अगर हम और यूनिवर्सिटीज़ देख लें, ऊपर चलेंगे तो हमको गुरु घासीदास दिख जाएगी। यहाँ पे भी आके अपना कोर्स देख लो एमपीएड और इसको कर दो ऐड, तो ये लाइन से आपके ऐड होते चले जाएंगे। बी एच यू देख लेते हैं, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। यहाँ पे आपका एक कंफ्यूजन चल रहा था कि यहाँ पे आपका एमपीएड या बीपीएड का ऑप्शन नहीं दे रहा है, सिर्फ physical education का दे रहा है, और ऐड करते ही C O Q P eighteen और C O Q P eleven दोनों ही सब्जेक्ट शो कर दे रहे हैं, जबकि आपको एमपीएड के लिए तो सिर्फ पी एटीन वाला ही देना है, पी इलेवन तो आपका जो बीपीएड का दे रहे हैं टू ईयर्स का उनका कोड है। तो यहाँ पर टेंशन बिल्कुल मत लेना। <clears throat> जैसा कि इनके सिलेबस में दिया हुआ है साफ साफ कि आपको C O Q P eighteen का ही जो टेस्ट है वो देना है। एलिजिबिलिटी अगर मैं आपको यहाँ पे खोल के दिखाऊँ <clears throat> तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि एमपीएड के लिए यहाँ पे पी एटीन ही लिखा हुआ है और कॉमा करके बीपीएड के लिए C O Q P eleven है। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि आपको यहाँ पे दो एग्जाम देने हैं इस बार बी एच यू के लिए, सिर्फ आपको पी एटीन ही देना है। अभी जब हम आगे सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो उसमें आप पी एटीन ईजिली एक सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। बाकी इसमें से कोई भी यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पे जो कन्फ्यूजन था कि क्या फ़ीस ज़्यादा लगेगी अगर हम तीन यूनिवर्सिटीज़ कर रहे हैं, तो देखो फ़ीस बिल्कुल ज़्यादा नहीं लगेगी, क्योंकि आप यहाँ पे सिर्फ एक ही सब्जेक्ट आपके यहाँ पे डिमांड हुए हैं और सब्जेक्ट्स आपको आगे सेलेक्ट करने हैं। अब अगर आप यहाँ पे चाहो कि आप कोई दूसरे कोर्स में भी एनरोल करना चाहते हो, जैसे physical education तो आपने कर लिया, सिंपली अगर मैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में वापस चला जाऊँ तो यहाँ पर अब आपको लगता है कि आप आपने mped का फॉर्म भर दिया है, अब आप किसी दूसरे सब्जेक्ट का भी भरना चाहते हैं, जैसे बीएड का भरना चाहते हैं, तो आप इसको भी ऐड कर सकते हो, ये भी आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। और अब आपकी जो फीस होगी वो इंक्रीज़ होगी क्योंकि आपने दो सब्जेक्ट कर लिए, या फिर अगर आप एक और यहाँ पे करना चाहते हो, कोई भी अगर आपने एक और कर लिया, जैसे कि बीएड स्पेशल एजुकेशन कर लिया एग्जाम्पल के तौर पे, तो अब आपके तीन सब्जेक्ट्स हो चुके हैं, एक ये हो गया, एक इसका साइंस का हो जाएगा और एक पी एटीन हो जाएगा। तो अब आपकी जो फीस होगी वो एक्सटेंड होने लगेगी, ठीक है। अभी मैं इनको रिमूव कर देता हूँ, सिर्फ physical education वाले लेके हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको प्रीव्यू करना है और प्रीव्यू के बाद आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन करना है। यहाँ पे आपके टेस्ट पेपर्स आ चुके हैं, ठीक है। टेस्ट पेपर के लिए आपको थोड़ा सा जस्ट अ मिनट अपडेट करते हैं। <clears throat> यहाँ पे अब आपका टेस्ट पेपर का ऑप्शन आएगा। तो जैसे कि आपको पता है कि आपको सिर्फ physical education का एग्जाम देना है अगर आप mped के लिए एनरोल कर रहे हो कॉलेजेस में, तो आपको यहाँ पे देखो C O Q P eighteen physical education मिलेगा। एक इस सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट कर देना है और इसके अलावा आपको mped के लिए कोई और एग्जाम नहीं देना है, ठीक है। अब अगर आप किसी दूसरे सब्जेक्ट का दे दे रहे हो, जैसे आपने कोई सेलेक्ट किया था, फॉर एग्जाम्पल आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग के किसी में अप्लाई करना चाहे तो आप यहाँ पे पेपर टू में मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी अपना सेलेक्ट कर दोगे। तो जो भी एग्जाम्स के आपको डिमांड है वो आप यहाँ फिल करते जाओगे। अगर आपको सिर्फ एक ही सब्जेक्ट देना है तो बाकी सब में आपको यहाँ पे not applicable करना होगा। तो ये आपका सिर्फ एक सब्जेक्ट के हिसाब से एक्सेप्ट हो जाएगा और आपका जो बारह सौ रुपये फीस है वो यहाँ पे हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे सेव करना है। <clears throat> Simple से आपको ये पूरा भर चुका है, यहाँ पे एक बार आप रीचेक कर लो। यूनिवर्सिटीज़ की जो लिस्ट थी वो पूरी मैंने आपको अभी पी पी टी में दिखाई थी जो मैंने आपसे शेयर करी है, तो उससे सारी यूनिवर्सिटीज़ फिल कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ, कोई ऐसे नहीं होगा कि आपने फिल कर दिया फिर वहाँ से आपको बोलेंगे कि आप क्यों नहीं आए या कुछ नुकसान होगा। सारी यूनिवर्सिटीज़ फिल कर देना। जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ में आ, आपको मौका मिलता है जाने का, वहाँ जाके एंट्रेंस टेस्ट देना, वहाँ का एक एक्सपीरियंस लेना। और क्योंकि जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू थी, यूनिवर्सिटी ऑफ और भी बहुत सी थी, पौंडीचेरी की थी, तो वो डिपेंड करता है कि अगर आप उस एरिया में रह रहे हो तो आप उनका फॉर्म फिल कर सकते हो अगर आपको लगता है कि यूनिवर्सिटी आपके लिए ठीक है। यहाँ पर सिंपली आपका फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। फोटो का ध्यान रखना कि जे पी जी फॉर्म में ही दोनों चीज़ें होनी चाहिए, फोटो और सिग्नेचर, पी डी एफ में नहीं चलेगी। फोटो का साइज़ दस के बी से दो सौ के बी होना चाहिए। यह बहुत सिंपली आपके मोबाइल फ़ोन्स में एप्लीकेशन से हो जाता है। बस इतना ध्यान रखना कि साइज़ कम करने के चक्कर में आप जो फोटो है <coughs> सॉरी उसकी क्वालिटी मत ख़राब कर लेना। और सिग्नेचर आपका four K B to thirty K B होगा, तो छोटा सा सिग्नेचर करना और उसको बहुत अच्छे से क्रॉप अप कर लेना, जैसे मैंने यहाँ पे अपना किया है, ठीक है। सिंपल से इसको अपलोड करना है। <clears throat> फिर आपको यहाँ पे आगे बढ़ जाना। अच्छा, अगर आपने कैटेगरी वाइज कोई सर्टिफिकेट ऊपर शुरू में डाला होगा कि आप एस सी या एस टी के हो, तो यहाँ पे आपसे कुछ और सर्टिफिकेट्स भी मांगे जा सकते हैं, वो भी आप यहाँ पे इजीली अपलोड कर लोगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपको करना है अपना पूरा फाइनल चेक कि आपने जो चीज़ें भरी हैं वो ठीक है कि नहीं। पूरा आपको चेक करते हुए नीचे आना है। यहाँ पे आपको टिक लगाना है कि हाँ आपने ये सारी चीज़ें अपनी चेक कर ली है और ये सब सही है। यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हो। और उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट की तरफ बढ़ जाना है। पेमेंट में सिंपली आपको जो भी आपकी फ़ीस होगी वो पे कर देनी है। यू पी आई कार्ड, बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, वो आप ईजिली पे कर सकते हो, तो उससे आप इसको अपना पे कर दोगे, ठीक है। तो सिंपल सा ये फॉर्म था। जो सबसे बड़ी कन्फ्यूजन थी वो आपको यही यूनिवर्सिटी प्रोग्राम में थी, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि आप यूनिवर्सिटीज़ ऐड कर सकते हो और ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ऐड करने की फ़ीस नहीं लगेगी, बल्कि अगर आप दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स ऐड करोगे तो आपकी फ़ीस ज़्यादा होगी। लेकिन आपने तो यहाँ पे सिर्फ पी एटीन ही ऐड करके रखा है क्योंकि आपको इसी सब्जेक्ट का एग्जाम देना है mped के लिए, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप आ, कमेंट कर सकते हो। एट लास्ट मैं बोलूँगा कि फॉर्म अपना फिल कर दो, पेमेंट अभी चाहो तो मत करना, रुक के रखना, ताकि अगर कोई यूनिवर्सिटी ऐड होती है तो आप उसको ईजिली यहाँ पे ऐड कर पाओगे, right. So thank you so much everyone for watching, stay safe और अपना ध्यान रखो।